हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक पोएम पढ़ेंगे दोस्तों जिसका नाम है सर्च फॉर My Tongue, जिसे लिखा था सुजाता भट्ट ने। दोस्तों यह पोएम पब्लिश हुई थी 1988 में और इसमें दोस्तों इस पोएम में काफ़ी सारे कलेक्शंस ऑफ पोएम्स थे, जैसे कि ये एक बुक की पोएम है छोटी सी, उस कलेक्शन का नाम था दोस्तों ब्रूनिज्म। ब्रूनिज्म इस कलेक्शन का नाम था जिससे यह छोटी सी poem search for My Tongue ली गई है। इस पोएम को दोस्तों पब्लिश कराया गया था दो लैंग्वेजों में, इंग्लिश और गुजराती में। दोस्तों इस पोएम में जो कवित्री हैं यानी कि सुजाता भट्ट जो हैं वो कहती हैं कि मैं थोड़ी सी वरीड हूँ, मैं थोड़ी सी परेशान हूँ, इसलिए क्योंकि मेरा जो मदर टंग है यानी जो मेरी मातृ जबान है वो कहीं खो चुकी है, क्योंकि मैं उसे यूज नहीं कर रही हूँ और न्यू लैंग्वेजेस को मैं यूज़ कर रही हूँ। जैसे कि यह एक ओरिजिनल लैंग्वेज है, मतलब मेरा मदर टंग हो गया है ये, मेरा मदर टंग कोई और था, मैं उस लैंग्वेज को क्यों नहीं यूज़ कर रही हूँ। यह सब चीज़ें इस पोएम में कवित्री ने यानी कि सुजाता भट्ट ने हमें दिखाने की कोशिश की है कि हम अपने मदर टंग गुजराती और हिंदी जैसे लैंग्वेजों को भूल जा रहे हैं और इंग्लिश पे जा। इस पोएम को दोस्तों उन्होंने थ्री पार्ट सेक्शंस में डिवाइड किया है। थ्री पार्ट सेक्शन जो भी कर लीजिए, तीन भागों में बांटा है और इन्होंने अच्छे से यह दिखाया है कि किस तरह हम अपने मदर टंग को भूलते जा रहे हैं। वैसे उनकी मदर टंग इसमें गुजराती है दोस्तों। तो आइए दोस्तों हम सबसे पहले सुजाता भट्ट के बारे में जानते हैं ताकि हमें यह पोएम अच्छे से समझ में आ जाए। तो सुजाता भट्ट का जन्म हुआ 6 मई 1956 में। अभी ये 65 इयर्स की अहमदाबाद में रहने वाली हैं। यह एक एंग्लो इंडियन थी दोस्तों, यानी कि यह ब्रिटिशर्स की बेटी थी और इंडियन मदर की बेटी थी। इन्हें पोएट्री बुक ऑफ सोसाइटी का अवार्ड भी मिला। इन्होंने काफ़ी सारे पोएम्स लिखे जिसमें से आज हम एक पढ़ेंगे जिसका नाम है दोस्तों search for my mother tongue, यानी कि सर्च फॉर My Tongue. आइए दोस्तों इसका पहला लाइन पढ़ते हैं। You ask me what I mean by saying I have lost my tongue. Poem की फर्स्ट लाइनों में दोस्तों पोएट जो है वो किसी पे कह रही हैं किसी आदमी को, क्योंकि उसने उसे टोक दिया है कि तुम इस पोएम से क्या बोलना चाह रही हो। तो कवित्री बताती है मैं ये कहना चाह रही हूँ कि मैं, मेरी जो स्पीकिंग एड्रेस यानी कि मेरी जो मदर टंग है वो मुझसे कहीं छूट गई है, मैं अपनी मदर टंग को यूज कर ही नहीं पा रही हूँ, कहाँ वो मुझसे छूट गई है। ये फर्स्ट लाइन में, फर्स्ट टू लाइन में वो ये कहती हैं। उसके बाद आगे हम पढ़ेंगे तो वो कहती हैं I ask what would you do if you had two tongue in your mouth and lost the first one, the mother tongue, and would not really known the other, the foreign tongue. इन लाइनों में पोइट कहना चाहती है दोस्तों कि अगर जैसे जो व्यक्ति थे जिसको वो कह रही थी, उसे वो कहती है वो ही है या सी है ये नहीं बताया गया है। वो कहती हैं कि क्या तुम, तुम्हारे जबान में दो लैंग्वेजेस हों और तुम एक लैंग्वेज को भूल जाओ जो कि पहली थी, यानी कि तुम्हारी मदर टंग थी जो तुम्हारे जन्म से मिली थी तुम्हें, उसे तुम भूल गए और तुम जो आज फॉरेन लैंग्वेजेस को ले करके और बोलते हो, क्या तुम इससे फैमिलियर हो सकोगे? इस सवाल के बाद दोस्तों कवित्री आगों की लाइनों में बोलती हैं, you could not use them both tongue even if you thought that. इन लाइनों में पोइट कहती है दोस्तों कि वो खुद को जवाब दे रही है अपने ही क्वेश्चन का कि हाँ, मैं ये कह सकती हूँ कि किसी भी आदमी, कोई भी आदमी हो या औरत हो, वो दो लैंग्वेजेस को एक टाइम में नहीं बोल सकता, पर क्या मैं अपने मदर टंग, जो मदर मतलब इंडियन थॉट्स हैं मेरे मन में, यानी कि जो मेरी मातृ भूमि है, यानी कि इंडिया है, उसकी जो सिखाई हुई मदर टंग है, क्या मैं उसे भूल जाऊँ? क्या मैं उसे अदर वर्ड से कंपेयर कर दूँ? और कहती है वो कि अगर मैं इसे भूल जाती हूँ तो क्या मैं अपने मदर टंग को भूल नहीं जाऊँगी? क्या मैं अपने जो मिट्टी है मेरी, जहाँ से मैं जन्मी हूँ, उस लैंग्वेज को मैं भूल नहीं जाऊँगी? वो फिर से खुद से ही सवाल करने लगती है दोस्तों और कहती है इसीलिए मैं ये कह रही हूँ कि कहीं मैं उसे लॉस्ट तो नहीं कर सक चुकी। उसके बाद आगे की लाइनों में पोइट कहती है दोस्तों, and if you lived in a place you had to speak a foreign tongue, your mother tongue would root, rot and die in your mouth until you had to split it out. इन लाइनों में पोइट कहती है दोस्तों कि अगर कोई बहुत लंबे समय से फॉरेन में रह रहा, यानी कि अपने मातृभूमि में नहीं रह रहा, मातृ देश में, तो उसे चांस ही नहीं मिलता कि वो अपने मदर टंग को बोल सके, अपने कल्चर को दिखा सके।
और इस कारण उसकी जो मदर टंग है वो मर जाती है एक तरह से, क्योंकि वो उसे बोल ही नहीं रहा। इसके बाद कवित्री कहती हैं कि जो मदर टंग है वो वो नहीं बोल पा रहा क्योंकि उसको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है उस मदर टंग को कहने का फॉरेन में, पर उसे अपॉर्चुनिटी डेवलप करनी चाहिए और उस लैंग्वेज को बोलने की कोशिश करनी चाहिए अपने मदर टंग को, क्योंकि अगर वो अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं करेगा, अपने मदर टंग को नहीं भूलेगा, तो कोई भी व्यक्ति बहुत लंबे समय तक कोई भी चीज़ ना यूज करे तो वो भूल सकता है, भले उसके वो जो लैंग्वेज है वो उससे जन्म से क्यों नहीं जुड़ा हो, मतलब मदर टंग क्यों ना हो, कहीं वो उसे भूल ना जाए, इसलिए वो बहुत ज़्यादा वरीड है पोए-, पोइट्री। इसके बाद सुजाता भट्ट कहती हैं कि I tout I split it out but overnight while I dream. इसमें पोइट कहती है दोस्तों, यानी कवित्री कहना चाहती है कि जो मेरी मदर टंग है वो मैं फॉरगॉट कर चुकी, यानी भूल चुकी हूँ, पर मैं इसका यूज नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैं भूल गई हूँ, पर ये मेरी गलतफहमी है। मेरे सपनों में, मेरे हर जगह मेरा मदर टंग ही मेरा साथ देता है। मेरा मदर टंग ऐसा है जैसे मानो मुझे लगता है कि यह फूल फिर से खिलेगा, यानी मेरी मदर टंग का जो फूल है वो फिर से खुलेगा और मेरे मुंह में फिर से मेरी मातृभाषा आएगी और मैं फिर से अपनी मातृभाषा में बोलूँगी और फिर से मेरी मातृभाषा मुझे याद हो जाएगी, मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। इसके बाद कवित्री कहती हैं दोस्तों आगे की लाइनों में, it grow back a stump of shoot grows longer, grows moist, grows stronger veins, it ties the other tongue in knots, the bird opens, the bird open in my mouth, it pushes the other tongue aside. इसके बाद दोस्तों कवित्री जो होती है वो इमेजिनरी वर्ल्ड में आ जाती है अपने मदर टंग को लेकर और कहती है कि मेरी जो मदर टंग है वो एक प्लांट की तरह है, मेरे मुंह में फिर से उगेंगी और फिर से लॉन्गर और स्ट्रॉन्गर बनेंगे वो पेड़, यानी कि मेरी मदर टंग, मेरी मदर लैंग्वेज टंग लैंग्वेज का जो जो पेड़ है वो बहुत ही बड़ा और स्ट्रॉन्ग बन जाएगा उस। और यही सारी चीज़ें कवित्री जो है दोस्तों वो इमेजिन करने लगती हैं। इसके बाद वो कहती हैं, every time I think I have forgotten, I think I have lost the mother tongue, it blooms out of my mouth. अंतिम के लाइनों में दोस्तों पोइट कहती हैं कि मैं पूरी तरह से रॉन्ग थी, शायद मेरा जो थॉट है वही गलत है, क्योंकि मैं ये सोचती हूँ कि कोई व्यक्ति अपने मदर टंग को किस तरह भूल सकता है। शायद वो कुछ देर के लिए मुझसे बिछड़ गया था या मैं कुछ वर्ड्स भूल गई थी, पर पूरा मदर टंग मैं कभी नहीं भूल सकती। वो कैसे हो सकता है कोई व्यक्ति अपने मदर टंग को कैसे भुला सकता है? वो नहीं गया कभी मेरे मदर टंग से, यानी मेरी माउथ से कभी, मेरे मुंह से वो कभी नहीं गया है। मुझे कुछ वर्ड्स बोलने में परेशानी हुई, इसलिए मैं अपने कल्चर को सोच रही हूँ भूल गई, पर मैं अपने कल्चर को, मैं अपने मदर टंग को कभी नहीं भूली। यह मेरा मदर टंग कभी मेरे साथ नहीं छोड़ेगा। और यहीं पे दोस्तों यह पोएम एंड होती है। और आपको कैसा लगा ये पोएम आप बताएं कि क्या कवित्री सही थी, क्या सुजाता जी जो हैं वो सही हैं कि उनके मदर टंग भूल गए हैं, या फिर वो चाहती है कि वो अपने मदर टंग कभी ना भूले। तो हमें कमेंट में बताएं ये बातें, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों, और हमें सपोर्ट करें ताकि हमें लगे कि हम अच्छा वीडियो बना रहे हैं और हम और वीडियोस ऐसे बनाएं आपके लिए और आपके एग्ज़ाम्स में हेल्प करें। Thank you दोस्तों, हैव अ नाइस डे।